हेलो गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से संबंधित टॉप टेन महत्वपूर्ण प्रश्न लाया हूं, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए है। सो गाइज, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देन आपको बताते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? और हाँ गाइज, अगर आप इन सभी क्वेश्चंस का आंसर जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ऑप्शन में दिया गया है, option A control plus U, option B control plus Z, option C control plus V, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A control plus U, जो कि किसी भी टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन है, किसी भी डॉक्यूमेंट में सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन में दिया गया है, option A control plus B, option B control plus C, option C control plus V, option D control plus shift plus five. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A control plus B, जो कि किसी भी डॉक्यूमेंट सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शॉर्टकट की का उपयोग डबल लाइन स्पेस हेतु किया जाता है? ऑप्शन में दिया गया है, option A control plus five, option B control plus two, option C control plus one, option D control plus I. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B control plus two, जो कि डबल लाइन स्पेस हेतु उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन है, MS Word में न्यू डॉक्यूमेंट बनाने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन में दिया गया है, option A control plus N, option B control plus S, option C control plus I, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A control plus N, जो कि न्यू डॉक्यूमेंट बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की 1.5 लाइन स्पेसिंग हेतु की जाती है? ऑप्शन में दिया गया है, option A control plus three, option B control plus five, option C control plus S, option D control plus shift plus U. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B control plus five, जो कि वन पॉइंट लाइन स्पेसिंग हेतु की जाती है। आपका अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए प्रयोग की जाती है? ऑप्शन में दिया गया है, option A control plus S, option B control plus V, option C control plus N, option D control plus five.
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A control plus S, जो कि कोई भी डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन है, निम्न में से प्रिंट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन में दिया गया है option A control plus shift plus P, option B control plus F two, option C shift plus P, option D control plus P. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D control plus P, जो कि प्रिंट करने के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस शॉर्टकट की का उपयोग सिंगल लाइन स्पेस के लिए किया जाता है? ऑप्शन में दिया गया है option A control plus Z, option B control plus S, option C control plus one, option D control plus U. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C control plus one, जो कि सिंगल लाइन स्पेस के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन है, MS Word में डॉक्यूमेंट ओपन करने के लिए शॉर्टकट की इनमें से कौन सी है? ऑप्शन में दिया गया है option A control plus F twelve, option B control plus O, option C control plus F one, option D control plus five. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B control plus O, जो कि डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए उपयोग किया जाता है। आपका अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की प्रिंट प्रीव्यू हेतु प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन में दिया गया है option A control plus F two, option B control plus F five, option C control plus F one, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A control plus F two, जो कि प्रिंट प्रीव्यू के लिए उपयोग किया जाता है। हमने आपको आज माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से संबंधित बहुत ही अहम जानकारी साझा की और बताया कि किसी भी टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है और निम्न में से किस शॉर्टकट की का उपयोग सिंगल लाइन स्पेस के लिए किया जाता है। निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की प्रिंट प्रीव्यू हेतु प्रयुक्त की जाती है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना।